Hello everyone, welcome to our channel psychology ki duniya. मैं हूं सरिता राज और आज की इस video में हम बात करने वाले हैं illusion, hallucination और delusion की, जिनमें हम इसके differences को जानेंगे कि इस तीनों में क्या डिफरेंस है।
तो अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दें।
तो सबसे पहले हम बात करेंगे illusion के बारे में। Illusion यानी भ्रम, इसको हम कह सकते हैं false perception with stimulus. False perception मतलब कि हम किसी क्लियर स्टिमुलस को गलत आइडेंटिफाई कर लेते हैं।
और विथ स्टिमुलस मतलब illusion में स्टिमुलस हमेशा प्रेजेंट रहता है। जैसे कि रस्सी को सांप समझना, अंधेरे में अगर रस्सी गिरी होती है तो हम उसे सांप समझ लेते हैं। तो इसी तरह ये भ्रम जो है वो सभी को हो सकता है। तो अब हम जानेंगे hallucination के बारे में। Hallucination मतलब विभ्रम। विभ्रम जो है उसमें फॉल्स परसेप्शन होता है लेकिन उसमें स्टिमुलस नहीं होता। तो हम कह सकते हैं फॉल्स परसेप्शन विदाउट स्टिमुलस। जैसे कि ये hallucination जो है वो पांच तरीके से होती है। पहला है ऑडिटरी hallucination, दूसरा है विजुअल hallucination, तीसरा है ऑल्फैक्टरी hallucination, चौथा है गस्टेटरी hallucination और पांचवा है टेक्टाइल hallucination.
ऑडिटरी hallucination में आवाज़ आती है जिसमें कि वो पर्सन या स्टिमुलस जो है वो अवेलेबल नहीं होता। विजुअल hallucination में जो किसी भी व्यक्ति को कुछ दिखाई देता है उसमें भी स्टिमुलस अवेलेबल नहीं होता। और ऑल्फैक्टरी hallucination में किसी चीज़ की सुगंध आती है जो कि होता नहीं है। चौथा है गस्टेटरी hallucination, इसमें किसी चीज़ का स्वाद आता है, जो चीज़ इंसान खाया नहीं होता है उस चीज़ का स्वाद आते रहता है। तो ये भी एक hallucination है जिसमें स्टिमुलस अवेलेबल नहीं होता है। पांचवा है टेक्टाइल hallucination, ऐसा लगता है जैसे कि शरीर पे कुछ रेंग रहा हो, तो जो होता नहीं है सच में। तो ये सारे hallucination हैं। वैसे ज़्यादातर किसी भी पेशेंट में जैसे सिजोफ्रेनिया में ऑडिटरी hallucination ही देखे जाते हैं। ये सारे hallucination कॉमन नहीं है, कॉमन ऑडिटरी hallucination है, वही सबसे ज़्यादा पाए जाते हैं। तो अभी हम लोगों ने illusion और hallucination के बारे में जाना। तो illusion और hallucination में जो differences है, इसमें फॉल्स, illusion में फॉल्स परसेप्शन होता है लेकिन उसमें स्टिमुलस होता है, विथ स्टिमुलस होता है। और hallucination जो है उसमें फॉल्स परसेप्शन होता है लेकिन विदाउट स्टिमुलस होता है। जैसे कि मैंने बताया ऑडिटरी hallucination, लोगों को सुनाई देता है कि किसी की आवाज़ आती है, जैसे कि किसी को बीन की आवाज़ आती है, जैसे मैंने एक पेशेंट को देखा था उसको बीन की आवाज़ आती थी। Illusion में फॉल्स परसेप्शन तो होता है लेकिन उसमें स्टिमुलस अवेलेबल होता है, जैसे कि सांप को रस्सी समझ लेना, तो
hallucination और illusion में ये differences हैं। तो अब हम जानेंगे delusion. तो delusion जो है उसमें फॉल्स बिलीव होता है, ऐसा बिलीव जो कि अगर वो साबित भी हो जाए कि नहीं ऐसा नहीं है, फिर भी उसका जो बिलीव है वो ख़त्म नहीं होता है। उनको लगता है कि नहीं मैं मैं जो सोच रही हूँ वो सही है। जैसे कि delusion में हम कॉमन delusion को देख सकते हैं, delusion ऑफ persecution. उसमें किसी भी व्यक्ति को ऐसा लगता है कि उसे कोई मारना चाहता है, उससे उस उसको किसी पे शक होता है कि कोई मुझे मारना चाहता है, कोई मेरे घर वाले जो है वो मुझे खाने में जहर मिला के मार देंगे, इस तरह का बिलीव होता है। और वो बिलीव जो होता है वो कुछ भी ऐसा कितने भी घर वाले बोल दे नहीं ऐसा कुछ नहीं है, फिर भी उसका बिलीव ख़त्म नहीं होता। तो delusion में फॉल्स बिलीव होता है। जैसे कि दूसरा है delusion ऑफ लव। तो पेशेंट को ऐसा लगता है कि कोई उससे जो है वो प्यार करता है, लेकिन ऐसा होता नहीं है सच में। अगर वो भी इंसान आके बोल दे कि नहीं मैं आपसे प्यार नहीं करता, ऐसा नहीं है, इसमें भी उसका बिलीव जो है वो कम नहीं होता। उसको तब भी बिलीव होता है कि नहीं वो मुझसे प्यार करता है। तो इस video में हमने जाना illusion, hallucination और delusion के बारे में। Illusion जो है वो फॉल्स परसेप्शन विद स्टिमुलस होता है, hallucination false perception without stimulus होता है, और delusion में फॉल्स बिलीव होता है जो कि वो कम नहीं होता है कुछ भी हो जाए। तो आपको ये video कैसा लगा? अगर आपको अच्छा लगा तो इसे शेयर ज़रूर करें और कमेंट ज़रूर करें। अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी ज़रूर करें और शेयर ज़रूर करें। Thank you.